Welcome to online study classes. इस lecture में हम आपके साथ SUBJECT-VERB AGREEMENT का जो है पार्ट सेवन डिस्कस करने जा रहे हैं। SUBJECT-VERB AGREEMENT का पार्ट वन से लेकर पार्ट सिक्स तक हमने आपके साथ चैनल पर डिस्कस किया हुआ है। आप उन सारे लेक्चर्स को देख सकते हैं। उसमें हमने बेसिकली जो है पूरा SUBJECT-VERB AGREEMENT का थ्योरी डिस्कस किया हुआ है। अगर आप अच्छे से थ्योरी देख लेते हैं, थ्योरी के सारे लेक्चर्स को कमांड कर लेते हैं, उसके बाद अगर आप इस lecture को देखते हैं तो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगा ये पूरा, अ, जो ये लेक्चर्स है इसमें, जिसमें हम क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। जो लोग अभी तक Online Study चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग Online Study चैनल्स को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अगर अच्छा लगे तो आप शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि two miles beyond that pasture was seen hundreds of cattle including some lambs, no error. देखिए इसमें क्या होता है कि आपको इस तरह से दिया जाता है, आपको यहाँ पर लिखा रहता है ये वाला पार्ट है ए और ये पार्ट है आपका बी, ये पार्ट है आपका सी, ये है डी और अगर एरर नहीं है तो ये पार्ट है आपका ई। तो इस तरह से करके अगर आपको जो है इस पार्ट में अगर कोई एरर आता है तो आपका आंसर ए हो जाएगा, इस पार्ट में अगर कोई एरर आता है तो बी होगा और इस पार्ट में एरर आता है सी, इस पार्ट में आता है तो डी और एरर नहीं रहेगा तो नो एरर हो जाएगा, ई आंसर में आ जाएगा। तो आपको जो है कहता है कि फाइंड आउट द एरर, मतलब common error आपको निकालना है, ठीक है। तो किसमें एरर है, कॉमनली कहाँ मिस्टेक हो रहा है। तो अगर इस सेंटेंस को देखा जाए, देखिए अगर आपको मीनिंग आता है या नहीं आता है, इस, ये इस पे डिपेंड करता ही नहीं है। आपको अगर मीनिंग आता है तब तो और अच्छे से आप कर पाएंगे, अगर आपको मीनिंग नहीं आता है तो भी अगर आपके पास ग्रामर्स के रूल रटे हुए हैं, अगर आप समझे हुए हैं अच्छी तरह से, तो आप लोग कर सकते हैं। जैसे इसमें देखिए हम आपको दिखा रहे हैं करके कि देखिए टू माइल्स बियॉन्ड, इसमें देखा जाए तो दो चीज आती है, एक एडवर्ब होता है, एक एडवर्ब ऑफ प्लेस होता है। इस चीज को आपको समझना, ये आपको काफी कंफ्यूज करता है। एडवर्ब या एडवर्ब ऑफ प्लेस जो है स्टार्टिंग में देकर आपको कंफ्यूज कराता है कि आप लोग क्या समझते हैं कि ये एडवर्ब जो है वही आपका सब्जेक्ट है, लेकिन एक्चुअली वो सब्जेक्ट नहीं होता है। इस सेंटेंस में भी वही हुआ है कि टू माइल्स बियॉन्ड, ये जो है ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है। एडवर्ब या एडवर्ब ऑफ प्लेस, जब एडवर्ब चैप्टर डिस्कस करेंगे तो उसमें आपको बताएंगे। देखिए इसमें होता क्या है बेसिकली, आपको छोटा सा यहाँ पर जब यूज हुआ है तो आपको डिस्कस कर देते हैं कि एडवर्ब या एडवर्ब ऑफ प्लेस में उस पहले जो है वर्ब यूज हो जाता है, उसके बाद जाकर जो है सब्जेक्ट यूज होता है। हालांकि वो जो वर्ब यूज, जैसे कि यहाँ पर देखिए हंड्रेड ऑफ केटल्स, ये जो है रियल में सब्जेक्ट है आपका, हंड्रेड ऑफ केटल है, ये रियल में आपका सब्जेक्ट है। तो इसके अनुसार से यहाँ पर जो सब्जेक्ट यूज हुआ इसके अनुसार से आपको जो है यहाँ पर वर्ब का इस्तेमाल करना है। तो देखिए hundred of cattle, hundreds of cattle जो है ये आपका क्या है कि प्लूरल सब्जेक्ट है। अगर प्लूरल सब्जेक्ट है तो यहाँ पर वर्ब भी क्या लगेगा, प्लूरल लगेगा। तो यहाँ पर वाज नहीं होके यहाँ पर वेयर होना। कुछ लोग ये समझ लेते हैं कि ये पास्चर जो है ये आपका सब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ पर रियल में सब्जेक्ट जो है आपका क्या है, हंड्रेड्स ऑफ केटल है। तो क्या क्या है वो वर्ड जिससे कि आपको समझ जाना है कि ये एडवर्ब है या एडवर्ब ऑफ प्लेस है। तो देखिए कुछ वर्ड है जैसे सेल्डम है, सेल्डम रहेगा, हार्डली रहेगा, तो लिख देते हैं उन सारे वर्ड का एक लिस्ट लिख देते हैं, seldom, hardly, scarcely, rarely, never before, scarcely, seldom, hardly, scarcely, never before, rarely, ये सारे वर्ड अगर यूज हुए हैं तो देखिए इसमें क्या होता है कि इन वर्डों के बाद जो है आपका जो है वर्ब पहले यूज हो जाता है, उसके बाद सब्जेक्ट होता है। तो आपको जो है सब्जेक्ट का सिलेक्शन अच्छे से तर, अच्छी तरह से करना है और उस सब्जेक्ट के अनुसार से ही आपको वर्ब का इस्तेमाल करना है। जैसे एग्जाम्पल देते हैं इस पे, जैसे अगर रहता ये seldom does he come to me, seldom does he come to me, तो देखिए यहाँ क्या है, सेल्डम वर्ड है तो ये आपका एडवर्ब है। तो यहाँ पे क्या होगा कि वर्ब पहले इस्तेमाल हो जाएगा। तो देखिए ये आपका सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट के अनुसार से जो है यहाँ पे डज इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो इस सब्जेक्ट के अनुसार से ये डज इस्तेमाल हुआ है। तो सेल्डम या हार्डली, स्कार्सली, नेवर, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, seldom do they come to me, या फिर outside the hotel was park a red car. तो आउटसाइड द होटल जो है वो एडवर्ब है। तो रेड कार जो है इसमें, जैसे देखिए एक एग्जांपल और देते हैं इसमें ताकि आपको और अच्छे से समझ में आवे। ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, outside the, outside the hotel was parked a red car, parked a red car, ये अगर सेंटेंस है तो देखिए आउटसाइड द होटल जो है ये आपका जो है एडवर्ब ऑफ प्लेस है, ठीक है। तो यहाँ पर रेड कार के अनुसार से जो है आपको यहाँ पे वाज का इस्तेमाल हुआ इस रेड कार की वजह से। तो क्या होता है, एडवर्ब या एडवर्ब ऑफ प्लेस में वर्ब पहले यूज हो जाता है, सब्जेक्ट बाद में यूज होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेकेंड नंबर में क्या है। It is notice that The elite class have no soft corner for the downtrodden who are the real victims of the present social setup, no error. तो देखिए इलाइट क्लास ये इंपॉर्टेंट है। देखिए इलाइट क्लास आपको हम डिस्कस किए हुए थे कि इस तरह का अगर रहे, कलेक्टिव्स नाउन के बारे में बताए थे कि अगर कलेक्टिव्स नाउन क्लासेस से रिलेटेड जो भी होते हैं, जैसे मिडिल क्लास है, इलाइट क्लास है, तो ये जो है कलेक्टिव नाउन्स है। कलेक्टिव नाउन्स के बाद जो वर्ब इस्तेमाल होता है वो सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल होता है। तो इलाइट क्लास के बाद जो वर्ब इस्तेमाल होना चाहिए यहाँ सिंगुलर वर्ब होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे हैव जो है प्लूरल वर्ब है, तो इसलिए यहाँ पर हैव ना होके यहाँ पर क्या होगा, हैज होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, it is notice that the elite class has होगा यहाँ पे। तो इस पार्ट में एरर था, हैव के जगह यहाँ पे हैज का प्रयोग होना था। इलाइट क्लास रहे या मिडिल क्लास रहे, ये क्या है, कलेक्टिव नाउन है। कलेक्टिव नाउन के बाद जो हम रूल क्या बताए हैं कि वर्ब जो यूज होता है वो सिंगुलर वर्ब यूज होता है। तो यहाँ पर लिख देते हैं कि कलेक्टिव नाउन्स अगर यूज हुआ हो तो कलेक्टिव नाउन्स के बाद जो है वर्ब कैसा यूज होगा, वर्ब आपका सिंगुलर यूज होगा। वर्ब आपका हमेशा ये याद रखिएगा कि कलेक्टिव नाउन के बाद जो वर्ब यूज होगा वो वर्ब आपका सिंगुलर वर्ब होगा। चलिए, Ritu as well as some of her friends have fallen in love with Sonu who is the eldest son of an S D O, no error. तो रितु और उसके फ्रेंड जो है, अ, सोनू के साथ प्यार में मतलब हो गए, जो कि एस डी ओ का बड़ा बेटा है, ठीक है। तो देखिए एक रो-, मतलब रफ एक मीनिंग आ जाना चाहिए आपके दिमाग में, हाँ क्या कहना चाह रहा है। आप एग्जैक्टली नहीं जाइए कि मतलब एग्जैक्ट मीनिंग क्या होगा। देखिए कोई आपको फोकस उस बात पर करना है कि आपसे पूछा क्या जा रहा है, आपसे मीनिंग नहीं पूछा जा रहा है। आपसे पूछा जाता है कि एरर क्या है। आपसे जब एरर पूछा जा रहा है तो आप एरर पर फोकस ज़्यादा कीजिए। आपसे अगर इस सेंटेंस का आपके क्वेश्चन में अगर इसका मीनिंग पूछा जाता है तो आप एरर पे कम मीनिंग पर ज़्यादा फोकस करते हैं। इसलिए बहुत सारे बच्चे उसका मीनिंग पर फोकस करते हैं और नहीं निकाल पाते हैं तो फिर छोड़ देते हैं, सोचते हैं कि ये सेंटेंस तो हमको समझ में ही नहीं आ रहा है। लेकिन उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना है आपको, जो है इसका जो मतलब मेनली रूप से जो एरर पार्ट है उस पर देखिए, एज वेल एज है, आपको बताए हुए हैं, as well as, in addition to, like, unlike, accompanied by, with, along with, together with, ये लिखाए हुए हैं। इसमें क्या होता है कि अगर एज वेल एज से जुड़ा हुआ दो है, देखिए दो सब्जेक्ट है, अगर ये सब्जेक्ट वन लिखते हैं और ये सब्जेक्ट टू है, some of her friend subject two है, अगर दो सब्जेक्ट है तो पहले सब्जेक्ट के अनुसार से वर्ब लगता है। तो ऋतु के अनुसार से यहाँ वर्ब लगेगा और ऋतु के अनुसार से वर्ब लगेगा तो यहाँ पर हैव नहीं होके क्या हो जाएगा, हैज। ऋतु क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, इसलिए जो है ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो वर्ब भी सिंगुलर लगेगा। क्या क्या लिखाए थे? As well as, in addition to, देख लीजिएगा rule, like, unlike, accompanied by, with, together with, along with. अगर ऐसा रहे तो पहले सब्जेक्ट के अनुसार से वर्ब का इस्तेमाल होता है, ना कि दूसरे के अनुसार से। तो ऋतु के अनुसार से यहाँ पर लगेगा, तो यहाँ पर ऋतु हैज हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। More than one more than one successful candidate have taken the interview for one of the popular magazines being published from the Delhi, no error. देखिए मोर देन वन अगर ऐसा है, देखिए मोर देन के बाद अगर जहां ये सिंगुलर सब्जेक्ट यूज हुआ है, वन सक्सेसफुल कैंडिडेट, क्या है ये? ये आपका जो है सिंगुलर सब्जेक्ट है। ये क्या है आपका? सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो वर्ब भी आपका क्या होगा, यहाँ पर सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल होगा। मोर देन के बाद जो है, मोर देन के बाद अगर सिंगुलर सब्जेक्ट का इस्तेमाल हुआ है तो वर्ब भी आपका क्या होगा, सिंगुलर वर्ब होगा। इसलिए यहाँ पर हैव ना होके क्या हो जाएगा, आपका हैज हो जाएगा। ठीक है, जैसे मोर देन यहाँ है, उसके मेनी ए, मेनी ए के बाद भी क्या होता है आपका, अगर जब सिंगुलर सब्जेक्ट, अ, इस्तेमाल होता है तो वर्ब भी आपका क्या होगा कि सिंगुलर होगा। तो ये हमेशा याद रखना है कि मोर देन के बाद क्या होता है कि हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट और सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल होता है। मेनी ए के बाद सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर क्या होगा कि ये वन सक्सेसफुल कैंडिडेट आपका सिंगुलर सब्जेक्ट था, तो ये हैज जो है यहाँ पे इस्तेमाल होगा। क्यों हैज होगा? क्योंकि हैज जो है आपका सिंगुलर वर्ब है, तो यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट और सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल होगा। चलिए फिफ्थ नंबर क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करते हैं। Is there any difficulties in disposing of this gorgeous building built on such a spacious and beautiful campus? No error. देखिए आपको बताए थे कि इट और देयर जो होता है वो इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट होता है, वो इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट होता है। इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट के साथ क्या है, उसके साथ इस बात को ध्यान रखना होता है कि उसके बाद जो मतलब इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट के बाद जो नाउन आते हैं, जो सब्जेक्ट आता है, उसके अनुसार से, उसके नंबर और पर्सन के अनुसार से वर्ब का इस्तेमाल होता है। जैसे देयर वाज फाइव किंग्स है, तो फाइव किंग्स जो है आपका क्या है, उसके अनुसार से जो है आपका वर्ब का इस्तेमाल होगा। तो उसी तरह यहाँ देखिए, इज देयर एनी डिफिकल्टी, ये डिफिकल्टी जो है, ये इस डिफिकल्टी जो है ये आपका प्लूरल फॉर्म में है, तो इसके अनुसार से डिफिकल्टी चूंकि प्लूरल है तो वर्ब भी यहाँ पे क्या होगा आपका प्लूरल होगा, तो इज ना होके यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। आर देयर एनी डिफिकल्टीज होगा। ठीक है, इस चीज को आप लोग को समझना है कि डिफिकल्टीज के अनुसार से यहाँ पे आर लगा। तो क्या होता है, इंट्रोडक्टरी कौन कौन सा होता है, ईट और देयर. ईट और देयर जो है आपका इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है। इसमें क्या होता है, जैसे लिखते हैं, अगर लिखा रहता there was a king, introductory में क्या होता है कि ये जो किंग है ये आने वाला जो नाउन है इसके नंबर और पर्सन के अनुसार से यहाँ वर्ब लगता है। तो ए किंग था इसलिए यहाँ पे अगर फाइव किंग्स रहता तो यहाँ पे क्या लग जाता, वेयर लग जाता। तो इसलिए जो है ये इंट्रोडक्टरी को आपको याद रखना है। तो यहाँ डिफिकल्टीज जो है आपका प्लूरल फॉर्म में है, इसलिए जो है यहाँ पर प्लूरल सब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पर आपका प्लूरल वर्ब जो है लगेगा। तो यहाँ पर इज ना होके आर लगेगा। तो इस पार्ट में आपका एरर था। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं सिक्स नंबर। इसमें है कि the leader as well as his follower are fatally injured in the train accident which occurred last night near the railway crossing. मतलब रेलवे क्रॉसिंग के नियर जो है एक एक्सीडेंट हुआ, उसमें लीडर और उसका जो फॉलोअर था वो इंज्योर्ड हो गया ट्रेन एक्सीडेंट में। तो देखिए इसमें क्या है कि आपको ये बता चुके हैं, अभी तुरंत डिस्कस किए हैं कि ये जो एज वेल एज है, as well as, in addition to, like, unlike, इस तरह का जो वर्ड आप लोग एकदम पूरी तरह से कहिए कि आप लोग समझ सकते हैं तो समझ लीजिए, रटना है तो रट लीजिए, लेकिन ये सब वर्ड आपको दिखेंगे आपके क्वेश्चन पेपर में। As well as, in addition to, like, unlike, accompanied by, with, along with, इस तरह का वर्ड आपको common error में निश्चित रूप से आप बैंकिंग का एग्जाम देने जाइए या फिर सीजीएल देने जाइए, एमटीएस देना देने जाइए, सीएचएसएल देना चाहिए, स्टेनोग्राफर का एग्जाम देने जाइए, आपको ये सब वर्ड दिखेगा। इसलिए आपको लोग जो है इस रूल को एकदम अच्छे से समझ लीजिए कि एज वेल एज में क्या होता है। जब एज वेल एज से दो सब्जेक्ट जुटा हुआ हो, ये पहला सब्जेक्ट है, ये दूसरा सब्जेक्ट है, his follower, द लीडर जो है एक पहला सब्जेक्ट है, ये दूसरा सब्जेक्ट है। अगर एज वेल एज से जुड़ा हुआ हो, इन एडिशन टू से जुड़ा हुआ हो, लाइक से जुड़ा हुआ हो, अनलाइक से जुड़ा हुआ हो, विथ से जुड़ा हुआ हो, अलोंग विथ से जुड़ा हुआ हो, टुगेदर विथ से जुड़ा हुआ हो दो सब्जेक्ट, तो पहले सब्जेक्ट के अनुसार से वर्ब लगेगा। पहला सब्जेक्ट जो होगा इसके अनुसार से जो है आपको वर्ब का इस्तेमाल करना है। तो लीडर के अनुसार यहाँ पे पहला सब्जेक्ट लीडर है, तो लीडर के अनुसार से यहाँ वर्ब इस्तेमाल होगा। और लीडर जानते हैं कि थर्ड परसेंट सिंगुलर नंबर है, तो लीडर के अनुसार से अगर वर्ब इस्तेमाल होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर नहीं यूज होके इज होगा। तो ठीक है, तो यहाँ पर आर हटा देना है, यहाँ पे इज लगाना है। चलिए next, the request of the worker union, the request of the worker union that their wages should be increased were supported by a vast majority, no error. देखिए the request of the worker union, अगर इसमें देखा जाए तो देखिए ये द रिक्वेस्ट है, इसके अनुसार से जो है आपका वर्ब लगेगा। तो द रिक्वेस्ट के अनुसार से जो वर्ब लगेगा, तो देखिए ये तो आपका जो है आपका क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है। द रिक्वेस्ट जो है आपका क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो वर्ब भी आपका सिंगुलर लगेगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर वेयर का इस्तेमाल हुआ है, तो ये वेयर का इस्तेमाल ना होकर यहाँ पे क्या इस्तेमाल होगा, वॉच का इस्तेमाल होगा, वेयर इस्तेमाल नहीं होगा। द रिक्वेस्ट जो आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए वर्ब भी आपका सिंगुलर लगेगा। देखिए इसमें क्या होता है, आपको याद कैसे रखना है कि अगर नाउन है, फिर है प्रीपोजिशन है, फिर नाउन है, और ये नाउन वन लिख देते हैं यहाँ पे, इसको नाउन टू लिख देते हैं और फिर प्रीपोजिशन है। जैसे यहाँ पर भी वही हुआ था, noun preposition noun preposition noun. तो अगर ऐसा रहे कि नाउन प्रीपोजिशन नाउन प्रीपोजिशन, तो आपको क्या करना है कि जो पहला प्रीपोजिशन है, ये प्रीपोजिशन है, इसके पहले जो नाउन इस्तेमाल हुआ है इस नाउन के अनुसार से जो है यहाँ पे आपको वर्ब का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर भी देखिए कि ये जो नाउन है, ये, ये जो प्रीपोजिशन है, इस प्रीपोजिशन के पहले जो नाउन इस्तेमाल हुआ है उसके अनुसार से यहाँ पे देखिए वर्ब का इस्तेमाल किया है ना। तो इस तरह से होता है, आप इसको रूल बना के याद रखिए, चाहे आप जो है इस तरह से भी आप लोग समझ जाइए कि ये जो the request of the worker इस तरह का आता है, तो इसमें क्या होता है कि इस प्रीपोजिशन, इस नाउन के अनुसार से जो है इस प्रीपोजिशन के पहले जो पहले प्रीपोजिशन है उसके पहले जो नाउन इस्तेमाल हुआ है उसके अनुसार से वर्ब का इस्तेमाल होगा। तो यहाँ पर जो है इसके नाउन वन के अनुसार से जो है वर्ब का इस्तेमाल होगा, इसलिए यहाँ पर वेयर ना होके वाज लगेगा। चलिए, along the northern frontier of India is seen the Himalayas mighty in their splendour no error. देखिए ये जो अलॉन्ग द नॉर्दर्न फ्रंटियर है, ये जो है एडवर्ब ऑफ प्लेस है, एडवर्ब ऑफ प्लेस है। एडवर्ब ऑफ प्लेस के साथ क्या होता है, एडवर्ब या एडवर्ब ऑफ प्लेस का अगर इस्तेमाल हो तो हम लोग क्या करते हैं कि पहले वर्ब का इस्तेमाल हो जाता है, बाद में उसका मतलब सब्जेक्ट आता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ वर्ब पहले इस्तेमाल हो गया है, द हिमालय, ये द हिमालय जो है ये आपका सब्जेक्ट है, रियल में ये सब्जेक्ट ये है, इसके साथ का ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है। तो द हिमालयाज के अनुसार हिमालयाज है यानी बहुत सारे हिमालय हैं, छोटे छोटे हिमालय के टुक मतलब है पार्ट है। द हिमालयाज के अनुसार से यहाँ पे इज नहीं होके क्या लगेगा, आर लगेगा, क्योंकि ये जो द हिमालयाज है ये प्लूरल सब्जेक्ट है, प्लूरल नाउन है, प्लूरल नाउन के साथ आपका प्लूरल वर्ब आता है, इसलिए जो है द हिमालयाज के बदले यहाँ इज के बदले में आर का इस्तेमाल होगा। The publisher, the publisher says that there is many important detail to attend to before this book get printed, no error. देखिए इसमें क्या है कि अगर देखा जाए तो the publisher says that there is, there का प्रयोग हुआ है, तो देयर इज, देयर के बाद जो नाउन आता है तो उसके अनुसार से हम लोग क्या करते हैं वर्ब का ही, क्योंकि ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, देयर और इट जो होता है वो इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, उसके बाद वर्ब कैसा होगा ये इस बात पर निर्भर करेगा कि इस वर्ब के बाद जो, अ, नाउन आता है वो किस तरह का है। अगर ये नाउन अगर सिंगुलर रहता तो वर्ब यहाँ सिंगुलर हो जाता, अगर ये नाउन प्लूरल रहेगा तो यहाँ पर भी वर्ब प्लूरल हो जाएगा। तो कंप्लीटली डिपेंड इस बात पर करता है कि देयर के बाद वर्ब उस बात पर निर्भर करता है कि देयर के ये जो वर्ब है इसके बाद किस तरह का नाउन इस्तेमाल हुआ है, किस तरह का है, प्लूरल है या सिंगुलर है। तो देखिए मेनी इंपॉर्टेंट डिटेल्स, ये जो है आपका प्लूरल सब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पर वर्ब जो है आपका प्लूरल होगा, इज ना होके यहाँ पे क्या होगा, आर होगा। ठीक है, चलिए, his politics is not good so we have suggested to him that he should read Gandhi, Nehru and Karl Marx. देखिए कह रहा है कि उसका पॉलिटिक्स अच्छा नहीं है, इसलिए हमने उसको सजेस्ट किया कि आप जो है गांधी जी के बारे में पॉलिटिक्स के बारे में पढ़िए, नेहरू जी के और कार्ल मार्क्स के पॉलिटिक्स के बारे में। तो पॉलिटिक्स का यहाँ किस सेंस में यूज हुआ है? पॉलिटिक्स जो है यहाँ एक सब्जेक्ट के रूप में यूज नहीं हुआ है। यहाँ पर पॉलिटिक्स का मतलब होता है कि पॉलिटिकल व्यू, उसका पॉलिटिकल व्यू अच्छा नहीं था, इसलिए उसने सजेस्ट किया कि गांधी और नेहरू के पॉलिटिकल व्यू या कार्ल मार्क्स के पॉलिटिकल व्यू को पढ़ा जाए ताकि आपको जो आपका पॉलिटिकल व्यू है वो अच्छा हो सके। देखिए यहाँ पर जो मतलब होता है, अगर जहाँ ये पॉलिटिक्स अगर सब्जेक्ट के रूप में इस्तेमाल होता तो इसके बाद जो वर्ब आता वो हमेशा सिंगुलर होता है। अगर यहाँ पॉलिटिक्स, मैथमेटिक्स, इकोनॉमिक्स, स्टेटिक्स अगर विषय के नाम के रूप में अगर इस्तेमाल हो तो उसके बाद हमेशा जो है वर्ब आपका सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल होता है। ठीक है, लेकिन अगर जहाँ ये सब्जेक्ट के रूप में इस्तेमाल नहीं हुआ हो तब जो है इसके बाद जो है प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल होता है। तो देखिए पॉलिटिक्स जो है यहाँ पर, पॉलिटिक्स का मतलब यहाँ पर पॉलिटिकल व्यू है, आपको बताया अभी पॉलिटिकल व्यूज है या पॉलिटिकल आइडियाज है, उसका पॉलिटिकल आइडियाज अच्छा नहीं है इसलिए उसको सजेस्ट किया जा रहा है कि गांधी नेहरू के पॉलिटिकल आइडियाज को, कार्ल मार्क्स के पॉलिटिकल आइडियाज को वो पढ़े। तो यहाँ पर जो है पॉलिटिकल व्यूज से मतलब है, यहाँ सब्जेक्ट का बात नहीं हो रहा है। अगर सब्जेक्ट का बात होता तो वर्ब सिंगुलर होता, लेकिन चूंकि यहाँ पॉलिटिकल व्यूज की बात हो रही है इसलिए यहाँ पर वर्ब जो है आपका प्लूरल हो जाएगा, हिज पॉलिटिकल व्यूज आर होगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Just outside the hotel, just outside the hotel is two bars extremely beautiful as well as crowded. तो देखिए इसमें क्या है कि जस्ट आउटसाइड द होटल, तो टू बार्स, ये जो टू बार्स है इसके अनुसार से, अ, just outside the hotel adverb of place है केवल ये, इस पे जाकर आपको कंफ्यूज नहीं करना है। ये टू बार्स जो है ये आपका जो है मुख्य सब्जेक्ट है, आप कह सकते हैं कि, अ, तो इसके अनुसार से आपका जो है वर्ब इस्तेमाल होगा। तो ये जस्ट आउटसाइड द होटल यहाँ पर लिखिए आप कि ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, एडवर्ब ऑफ प्लेस है। एडवर्ब या एडवर्ब ऑफ प्लेस के साथ क्या बात होती है, इसके बाद ये होती है कि एडवर्ब या एडवर्ब ऑफ प्लेस हो रहे तो आपका जो वर्ब है वर्ब पहले इस्तेमाल हो जाता है, बाद में सब्जेक्ट आता है। तो यहाँ पर भी देखिए एडवर्ब ऑफ प्लेस इस्तेमाल होने के कारण से वर्ब पहले इस्तेमाल हो गया और सब्जेक्ट बाद में आया। तो ये सब्जेक्ट आपका रियल में टू बार्स जो है ये आपका सब्जेक्ट है। तो इस सब्जेक्ट के अनुसार से यहाँ पर वर्ब का इस्तेमाल होना चाहिए। तो यहाँ पर इज ना होके यहाँ पर क्या होगा, आर होगा। तो ठीक है, आपको अगर कोई तरह का दिक्कत हो रही है समझने में तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। आपको मतलब अल्टीमेट आप ही के लिए ये lecture बन रहा है, तो आपको अगर प्रॉब्लम रह ही गया तो फिर बनाने का कोई मतलब ही नहीं है। इसलिए आप लोग जो है कमेंट भी कीजिएगा इस lecture को देखने के बाद। चलिए और कुछ प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन है कि we should not forget that we have a right to criticise but at the same time each of us have to remember the duty also. Very important lesson. इसमें क्या बताया जा रहा है कि हम लोगों को इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि अगर हमें किसी का क्रिटिसाइज करने का अधिकार है तो उसके साथ इस बात का भी अधिकार, इस बात को भी ध्यान में रखना चाहिए कि हमारी कुछ ड्यूटी भी है। मतलब अगर किसी का क्रिटिसाइज हम कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमारी भी कुछ इंपॉर्टेंट ड्यूटी है, उस मानक को हम लोग नहीं पार करें, मतलब अपने कर्तव्य को भी निभाएं। ऐसा नहीं कि किसी को पूरी तरह से क्रिटिसाइज करके आप डिमोरलाइज कर रहे हैं और अपना जो फंडामेंटल ड्यूटीज है कि किसी को जीने का अधिकार है, किसी का मतलब किसी और के फ्रीडम ऑफ स्पीच को ख़त्म कर रहे हैं, तो इस तरह का नहीं होना चाहिए। ये जो है इस सेंटेंस में कहा गया है, इतना ज़्यादा डेप्थ मीनिंग में नहीं जाना है आपको, एक रफ व्यू लेना है। चलिए, हालांकि गुड लेसन था इसलिए हमने डिस्कस कर दिया। तो we should not forget that we have a right to criticise but at the same time each of us have to remember the duty also. तो अगर इस सेंटेंस को देखा जाए तो यहाँ पर क्या होगा कि इसमें कुछ नहीं था कि हम लोगों को बस इतना सा पकड़ना था कि ईच ऑफ, ये जो ईच ऑफ वर्ड है इसके बारे में आपके साथ हम डिस्कस किए हुए हैं कि अगर each, either, neither, each of, either of, neither of, every one of, one of, इसके बाद जो वर्ब यूज होता है वो वर्ब हमेशा सिंगुलर होता है। क्या क्या बोले, ईच, आइदर, ईच, आइदर, फिर either of, neither of, every one of, one of. ये याद रखिएगा, यहाँ पर फिर से लिख रहे हैं क्योंकि ये सब इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा आपके एग्जामिनेशन में दिखता है। Each, either, neither, each of, either of, neither of, इसके बाद जो वर्ब इस्तेमाल होता है, ये वर्ब जो होता है ये वर्ब हमेशा आपका सिंगुलर होता है। ये वर्ब कैसा होता है, हमेशा आपका वर्ब जो है सिंगुलर होता है। तो यहाँ ईच ऑफ के बाद ये नाउन प्लूरल होता है, ये नाउन जो होता है यहाँ पे ये प्लूरल होता है ईच ऑफ के बाद, लेकिन वर्ब हमेशा सिंगुलर होता है। तो यहाँ पर हैव ना होके क्या होगा, हैज होगा। हैव ना होके क्या होगा, हैज होगा। चलिए, हर पग्नेशियस डॉटर Always do something that may incur insult on her neighbours who hold a wrong opinion about her family, no error. तो देखिए इसमें क्या है कि अगर देखा जाए तो इस सेंटेंस में हर पग्नेशियस डॉटर, ये जो हर पग्नेशियस डॉटर है, ये हर पग्नेशियस डॉटर जो है ये आपका क्या है, सब्जेक्ट है। तो हर पग्नेशियस डॉटर जो है थर्ड पर्सन क्या है, सिंगुलर नंबर है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है। तो चूंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है तो वर्ब क्या होगा आपका कि सिंगुलर वर्ब होगा। तो ये डू देखिए प्लूरल है, आपको बताएं कि वर्ब के साथ अगर एस या ई एस लगा देते हैं तो वर्ब आपका सिंगुलर बन जाता है। ऐसे जो होता है वर्ब आपका प्लूरल होता है। डज जो है आपका सिंगुलर है, डू आपका प्लूरल है, तो यहाँ पर डू नहीं होके यहाँ पे क्या होगा, डज होगा। बस इतना सा एरर था। चलिए वन ऑफ, देखिए अभी तुरंत डिस्कस किए हैं, each of, either of, neither of, one of, इसकी भी बात की थे, बात किए थे। तो अगर ऐसा रहे तो वर्ब हमेशा क्या होता है, सिंगुलर होता है। देखिए रूल आपको ग्रामर के मतलब हिट करना चाहिए कि कैसे जो है आप बार बार इस्तेमाल में लाएंगे तो आपको ऑटोमेटिकली है कि आपको दिमाग में आ जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पर वन ऑफ है, अगर वन ऑफ देखा जाए तो इसके बाद क्या होता है कि नाउन आपका प्लूरल होता है। तो ये नाउन देखिए हाउसेस लिखा है ना, इंडस्ट्रियल हाउसेस, ये आपका जो है प्लूरल है, प्लूरल नाउन है। लेकिन वर्ब वन ऑफ के बाद जो वर्ब इस्तेमाल होता है वो वर्ब आपका क्या होना चाहिए, सिंगुलर होता है। तो ये देखिए यहाँ पे सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल हुआ है, सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल हुआ है। इसका मतलब है कि इस सेंटेंस में कहीं पर भी कोई भी एरर नहीं है, नो एरर। इस सेंटेंस में आपका क्या है, नो एरर है, कोई भी एरर नहीं है 14 में। क्योंकि देखिए यहाँ पर वन ऑफ के बाद प्लूरल नाउन इस्तेमाल होना चाहिए था, है, वर्ब सिंगुलर होना चाहिए था, है सिंगुलर वर्ब। तो इसका मतलब है कि ये सेंटेंस आपका एकदम एब्सोल्युटली करेक्ट है, किसी भी तरह का एरर नहीं है। चलिए फिफ्टींथ नंबर डिस्कस करते हैं। Our head of department assured us that a series of lectures on Milton were to be arranged the following week and so we should not create any nuisance, no error. देखिए यहाँ पर जो गौर करने वाला था वो ए सीरीज ऑफ था। इस तरह का आपके साथ हम डिस्कस किए, वो a body of, a crowd of, a bunch of, a team of, a heap of, a herd of, a fleet of, a piece of, a pair of, a chain of, इस तरह का बात आपके साथ डिस्कस किए थे, आपको याद आ रहा है? अगर आपको याद आ रहा है तो उसके बाद हमने आपके साथ बोला था कि इसके बाद जो नाउन यूज होता है वो प्लूरल फॉर्म में होता है, लेकिन वर्ब आपका हमेशा सिंगुलर होता है। इसके बाद जो नाउन यूज होता है, ये सीरीज ऑफ के बाद जो नाउन यूज होगा वो नाउन जो है आपका प्लूरल नाउन होगा, लेकिन वर्ब आपका सिंगुलर होगा। इस बात को हम डिस्कस किए हुए हैं रूल में, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप जो है पार्ट वन से लेकर पार्ट सिक्स तक का रूल को दो बार तीन बार देखिए, उस थ्योरी को देखिए, आपको जो है कमांड आने लगे। देखिए SUBJECT-VERB AGREEMENT एकदम बेसिक टॉपिक है, इस पे बिना कमांड किए हुए आप किसी भी english का एग्जाम नहीं दे सकते हैं। जहां पर english का ग्रामर से क्वेश्चन आ रहा है, आपको सब्जेक्ट के साथ कैसा वर्ब लगेगा ये पता ही नहीं है, तो आप क्या english लिखिएगा। तो इसलिए जो है आप इस lecture को एकदम सीरियसली लीजिए कि आप पार्ट वन से लेकर सिक्स तक सारे लेक्चर्स को देखिए। अगर दिल करे आपको अच्छा लगे lecture तो आप लोग शेयर भी कीजिएगा उस lecture को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका बेनिफिट उठा सकें। देखिए इस सीरीज ऑफ के बाद आपको क्या बताए कि ये जो नाउन इस्तेमाल होगा ये आपका प्लूरल नाउन होगा। ये क्या होगा, प्लूरल नाउन इस्तेमाल होगा, और वर्ब क्या होगा, सिंगुलर होगा। तो यहाँ देखिए वर्ब आपका प्लूरल यूज कर दिया है, तो ये वेयर ना होके वाज। देखिए कितना आसानी से पकड़ा रहा है एरर। अगर आपको कमांड है तो बहुत अच्छे से एरर पकड़ाएगा। क्या क्या बताए, a series of, a body of, a crowd of, a bunch of, a team of, a heap of, a herd of, a fleet of, a piece of, a pair of, a chain of. इसके बाद जो नाउन इस्तेमाल होगा वो प्लूरल नाउन होगा, लेकिन वर्ब जो होगा वो आपका सिंगुलर होगा। तो यहाँ पर वर्ब आपका सिंगुलर होना चाहिए था, यहाँ पर वाज का इस्तेमाल होना चाहिए था, यहाँ वेयर का इस्तेमाल प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल कर दिया था, इसलिए यहाँ पर गलती हुआ कि ये वेयर इस्तेमाल नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा, वाज का इस्तेमाल होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन आज का इस lecture का डिस्कस करते हैं। इसके बाद एक और lecture बनाएंगे इस पर, जैसा कि हम प्रॉमिस किए हुए हैं कि दो lecture जो कंप्लीटली common error डिस्कस करेंगे उस थ्योरी पर। तो चलिए ए बडी ऑफ वॉलेंटियर्स, देखिए यहाँ पर आ गया ए बडी ऑफ वॉलेंटियर्स क्या है कि have been organise to help the faculty members in their attempt to raise the fund. तो कहता है कि वॉलेंटियर का एक बॉडी है, ऑर्गेनाइज किया गया है, वो क्या करता है, फैकल्टी मेंबर का फंड को बढ़ाने में मदद कर रहा है, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो अभी तु-, तुरंत डिस्कस किए हुए हैं कि a body of, a series of, अभी बोल रहे थे ना, a crowd of, a bunch of, a team of, a heap of, ये पूरा लिस्ट दिए हुए हैं आपके साथ। देखिए हम कुछ लिख देते हैं ऐसे, आ, बच्चे को दिक्कत होती है। A body of, a series of, ये इस तरह का वर्ड रहे, a series of, a team of, a crowd of, या फिर ए हर्ड ऑफ, ए पीस ऑफ, इस तरह का अगर वर्ड रहे, और भी है, इसके बाद जो नाउन इस्तेमाल हो रहा है ये नाउन आपका प्लूरल है, लेकिन वर्ब जो इस्तेमाल होगा ये वर्ब आपका सिंगुलर होगा, वर्ब आपका सिंगुलर होगा, ये इस बात पर फोकस कीजिएगा। तो यहाँ देखिए ये बॉडी ऑफ के बाद जो नाउन इस्तेमाल हुआ है ये आपका कैसा नाउन है, प्लूरल नाउन है, तो इसका मतलब ये तो सही है, प्लूरल नाउन इस्तेमाल हुआ है, ये सही है, लेकिन वर्ब आपका सिंगुलर होना चाहिए था। यहाँ हैव के बदले क्या हो जाएगा, यहाँ पर हैव के बदले हैज होगा, ये जो हैज होगा ये आपका क्या है, सिंगुलर वर्ब है। तो इस तरह से आप लोग जो है common error, अगर आपको थ्योरी पर कमांड है तो आप लोग common error आसानी से कर पाएंगे। हम, हम आपको ये गारंटी देते हैं कि आपको किसी भी एग्जाम में आप बैठिए, चाहे बैंकिंग में बैठिए या फिर S B I P O, I B P S जो भी है, और या insurance कंपनी में बैठिए, एन आई ए सी एल है, एल आई सी है, या S S C C G L, C H S L, M T S, railway, किसी में भी बैठिए, इससे डिफिकल्ट जो है आपका common error का प्रॉब्लम आपसे नहीं पूछा जाता है। ये एकदम एक्सट्रीम लेवल पर, हाई लेवल तक का आपको हम बता रहे हैं ताकि आपको हर कंपटीशन में काम आवे। तो आप लोग को अगर ये lecture अच्छा लगे तो आप लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा इस lecture को, इस lecture को आप लोग शेयर कीजिएगा। जो लोग अभी तक online study चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। कंप्लीट सिलेबस आपका कवर करने का हम पूरा कोशिश करेंगे। बच्चे कुछ बोल रहे हैं कि mts का सिलेबस लगता है कवर नहीं हो पाएगा, लेकिन अगर नहीं भी होता है अगर अंतिम तक, तो हम कोशिश ये करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट आपके साथ डिस्कस कर दिया जाए ताकि आपको किसी भी तरह का ट्रबल ना हो। आपको लगे कि इस तरह का तो हमने ऑलरेडी देखा हुआ है चैनल्स पर, इस तरह का क्वेश्चन डिस्कस हो चुका है। हालांकि हम अप-, अपना पूरा वेस्ट लेवल, वेस्ट एफर्ट के साथ प्रयास करेंगे कि आपका ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम से मैक्सिमम आपका जो है सिलेबस कवर किया जाए। हालांकि बीच में लेक्चर्स अपलोड नहीं हो पाए, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्लास कंटिन्यू चलेगा, हर दिन जो है lecture अपलोड होंगे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाएंगे। Thank you so much friend for watching this video. Thank you, thank you so much. अच्छा लगे तो कमेंट कीजिएगा। Thank you.